नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Lung Cancer, जिसे जो है पहले बुजुर्गों की बीमारी माना जाता था, ऐसा माना जाता था कि जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनमें ये बीमारी पाई जाती है और युवाओं में ये बीमारी होती नहीं। और अब ऐसा हो रहा है दोस्तों कि जो युवा हैं उनमें भी ये बीमारी काफ़ी ज़्यादा पाई जा रही है। और दोस्तों ऐसा भी माना जाता था कि जो सिगरेट पीने वाले लोग हैं उनमें जो है Lung Cancer होता है, लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो है, जो 50% Lung Cancer के मरीज हैं वो जो है सिगरेट पीते ही नहीं, और जो उनके परिवार के लोग हैं वो भी सिगरेट नहीं पीते। आखिर फिर उनमें Lung Cancer कैसे हुआ? तो दोस्तों इसका कारण है Pollution. Pollution की वजह से भी जो है Lung Cancer के जो मामले हैं वो काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ते जा रहे हैं। और इसके अलावा दोस्तों Lung Cancer पर प्रकाशित रिपोर्ट में जो मुद्दे बताए गए, जो फैक्ट बताए गए हैं, वो काफ़ी चिंता का विषय है। और दोस्तों इस वीडियो में हम विस्तार से उस रिपोर्ट के एक एक बिंदु की चर्चा करेंगे और हम ये भी देखेंगे कि आखिर इस Lung Cancer से कैसे बचा जा सकता है, और हम ये भी देखेंगे कि Lung Cancer की वजह से हमारे शरीर पर किस तरह के प्रभाव होंगे और आने वाली पीढ़ियों पर किस तरह के प्रभाव होंगे और इस Lung Cancer के सिम्टम कौन कौन से हैं। असल में दोस्तों जो ये Lung Cancer का मुद्दा है ये काफ़ी गंभीर मुद्दा है, और गंभीर मुद्दा अब इसलिए है क्योंकि जो Pollution है उसकी वजह से Lung Cancer के मामले काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि अगर आपके घर में कोई नवजात शिशु है और उसे जो है ऑक्सीजन के जगह P M ten, P M two point five और बेंजीन जैसे जो गैसें हैं वो प्राप्त हो रही हैं, यानी उसे ऑक्सीजन की जगह ये गैसें सूंघने को मिल रही हैं, तो उसके जो फेफड़े वो किस तरह से प्रभावित होंगे, और जब यही बच्चा युवा अवस्था तक पहुंचेगा उस पर जो है ये प्रभाव किस कदर तक काफ़ी बढ़ चुके होंगे। इसलिए दोस्तों जो ये Lung Cancer का मुद्दा है ये काफ़ी गंभीर विषय है और दोस्तों इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आइए शुरू करते हैं अब विस्तार से। दोस्तों Lung Cancer पर जो रिसर्च की गई थी उसके अनुसार जो है महिला और पुरुष दोनों में Lung Cancer के मामले बढ़ रहे हैं और महिलाओं में होने वाले cancer में ये तीसरे नंबर पर और पुरुषों में ये पहले नंबर पर हैं। इसके अलावा Lung Cancer सिगरेट पीने वाले और सिगरेट नहीं पीने वालों दोनों को बराबर हो रहा है। Lung Cancer से पीड़ित 30% महिलाएं जो न खुद सिगरेट पीती हैं न ही उनके परिवार का कोई मेंबर smoking करता है। इसके अलावा इस रिपोर्ट में लिखा है कि वेस्टर्न कंट्री यानी पश्चिमी देशों के मुकाबले उम्र के लिहाज से भारत में Lung Cancer 10 से 15 साल पहले हो रहा है। इसके अलावा 80% पेशेंट्स में Lung Cancer का पता लेट यानी देरी से चलता है, जिसकी वजह से कई बार इलाज संभव नहीं हो पाता। इसके अलावा 20% पेशेंट्स में ही Lung Cancer का पता अर्ली stage में पता चलता है, जिसकी वजह से इनका इलाज किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें ये Lung Cancer होने के जो कारण हैं वो क्या-क्या हैं, तो दोस्तों smoking इसका मेन कारण है। टोबैको यानी तंबाकू को किसी भी रूप में लेना Lung Cancer की वजह बन सकता है।
दस बीस सालों में बढ़ते प्रदूषण के कारण ऐसे लोगों को भी Lung Cancer हो रहा है जो सिगरेट नहीं पीते हैं। ऐसे पेशेंट्स की संख्या करीब करीब आधी है। यानी Lung Cancer होने के महत्वपूर्ण कारणों में से एक वायु प्रदूषण यानी Pollution भी हो चुका है। और Pollution की वजह से कई खतरनाक कण हवा में घुल जाते हैं और सांस लेने के दौरान हमारे फेफड़ों तक पहुंच जाते हैं। इन खतरनाक कणों से फेफड़ों को काफ़ी नुकसान होता है और लंबे समय तक इन तत्वों के संपर्क में रहने से Lung Cancer का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा दोस्तों, प्रदूषित हवा का असर सिर्फ फेफड़ों पर ही होता है ऐसा नहीं है, ऐसी जो सोच है वो गलत है। दरअसल प्रदूषित हवा की एंट्री फेफड़ों के जरिए होती है, इसलिए फेफड़ों पर इसका प्रभाव सबसे ज़्यादा होता है। फेफड़ों से वो टॉक्सिक केमिकल एब्जॉर्ब होते हैं और blood में जाकर मस्तिष्क से लेकर पैर तक हर अंग को प्रभावित करते हैं। असल में दोस्तों, प्रदूषित हवा का असर शरीर के जिन जिन अंगों पर पड़ता है वे हैं हमारे फेफड़े, लीवर, हार्ट, हड्डी, किडनी, blood सिस्टम आदि। इसके अलावा दोस्तों, सिगरेट के धुएं की वजह से इनफर्टिलिटी की समस्या भी हो सकती है, माता पिता बनने में दिक्कत आ सकती है। असल में दोस्तों, स्पर्म काउंट की गुणवत्ता और कंसंट्रेशन तेईस परसेंट तक कम कर सकता है। यह स्पर्म के डीएनए को डैमेज कर सकते हैं, जिससे स्पर्म अंडे के साथ मिलकर फर्टिलाइज नहीं हो पाता। सिगरेट पीने की लत से शरीर में कई तरह के हार्मोन्स का बैलेंस भी बिगड़ता है। ये हार्मोनल असंतुलन भी पुरुषों के पिता बनने की संभावना को खराब कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों, कुछ लोग कहते हैं कि यंग एज में Lung Cancer नहीं होता, ये सिर्फ जो है बुजुर्गों को होता है। तो दोस्तों, ये बात बिल्कुल गलत है। दरअसल बीस परसेंट से ऊपर मरीज पचास साल और तीस साल से कम उम्र के जो हैं वो पाए जाते हैं। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि चूंकि पुरुष सिगरेट तंबाकू ज़्यादा यूज करते हैं इसलिए Lung Cancer सिर्फ पुरुषों में होता है। तो दोस्तों, ये बात भी गलत है। असल में आजकल महिलाएं भी पुरुषों की तरह सिगरेट तंबाकू ले रही हैं। वैसे आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि तीस परसेंट के करीब महिलाएं जो हैं वो Lung Cancer का आज इलाज करा रही हैं और ये वो महिलाएं जो सिगरेट नहीं पीती और नॉन smoking family से आती हैं। इसके अलावा दोस्तों, बात करें Lung Cancer का पता अर्ली stage पर यानी शुरुआत में कैसे लग सकता है, तो दोस्तों Lung Cancer के जो कॉमन लक्षण है वो है खांसी और खांसी में खून आना। आपको ये लक्षण दिखाई दे तो तुरंत अपना टेस्ट करवाएं। इसके अलावा chest x ray, CT scan और बायोप्सी करवाएं। और जब Lung Cancer की बीमारी ज़्यादा बढ़ जाती है तो इसकी वजह से आपकी छाती में दर्द हो सकता है और सांस फूलने की भी समस्या हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों, कुछ लोगों का मानना है कि Lung Cancer का जो ट्रीटमेंट है वो संभव नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर अर्ली stage पर यानी शुरुआत में इसका पता चल जाए तो सर्जरी के जरिए से ठीक किया जा सकता है। अगर लेट stage में इसका पता चले तो सिस्टमेटिक थेरेपी या रेडियोथेरेपी के जरिए कई सालों तक पेशेंट को कंट्रोल यानी ठीक रखा जा सकता है। मतलब साफ है कि अगर Lung Cancer का डायग्नोसिस ठीक से हो और ट्रीटमेंट ठीक से हो तो Lung Cancer का इलाज संभव है। और बात करें कि इन लोगों को Lung Cancer होने का risk सबसे ज़्यादा होता है, तो दोस्तों रेगुलर सिगरेट पीने वालों को, इसके अलावा जेनेटिक यानी घर में किसी को पहले से हो तब इसका खतरा ज़्यादा होता है। इसके अलावा chronic पल्मोनरी डिजीज या फाइब्रोसिस के पेशेंट्स को भी इसका ज़्यादा खतरा रहता है। इसके अलावा chemicals के कॉन्टैक्ट में रहने वाले लोगों को भी इसका खतरा ज़्यादा है। और अगर आपकी पहले से ही रेडिएशन थेरेपी चल रही है तो तब भी इसका जो है ज़्यादा खतरा रहता है। और दोस्तों जिन लोगों में Lung Cancer होने का ज़्यादा risk होता है तो उन्हें हर साल जो है एक बार लो डोज सीटी स्क्रीनिंग करवानी चाहिए, जिससे Lung Cancer को शुरुआत में ही पकड़ा जा सकता है। और दोस्तों इसके अलावा बात करें आखिर सिगरेट के धुएं में मौजूद कौन सी ऐसी खतरनाक चीज़ें हैं जो Lung Cancer के कारण बन सकती हैं, तो दोस्तों टार, ये फेफड़ों में मौजूद infection और बैक्टीरिया को रोकने वाले बालों में जमा हो जाता है। इसमें मौजूद केमिकल cancer का कारण बनते हैं। इसके अलावा कार्बन मोनोऑक्साइड, ये खून में मौजूद ऑक्सीजन को कम करती है, इससे थकान और कमजोरी आने लगती है, फेफड़ों की बीमारी हो सकती है इसकी वजह से। इसके अलावा ऑक्सीडेंट गैस, ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है और खून को ज़्यादा गाढ़ा बना देती है, इससे स्ट्रोक और हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। इसके अलावा बेंजीन, ये बॉडी के cells को डैमेज करता है और कई तरह के cancer का कारण भी बन सकता है। और दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने Pollution को सेकेंड टोबैको एपिडेमिक नाम दिया है। डब्ल्यू एच ओ ने माना कि महिला, यंग लोगों और सिगरेट नहीं पीने वालों में भी Lung Cancer के मामले बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। और दोस्तों air Pollution इसका एक बड़ा कारण है और इसीलिए दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने air Pollution को सेकेंड टोबैको एपिडेमिक नाम दिया है। सिगरेट के धुएं में जो cancer वाले केमिकल होते हैं वही वायु प्रदूषण में भी होते हैं। अगर आप हर रोज़ पच्चीस हज़ार बार प्रदूषित हवा में सांस ले रहे हैं तो टॉक्सिक केमिकल आपके फेफड़ों पर असर करेंगे। इसीलिए महिलाएं, यंगस्टर्स और सिगरेट नहीं पीने वालों में air Pollution की वजह से Lung Cancer होने का खतरा ज़्यादा बढ़ रहा है। और दोस्तों बात करें इस Lung Cancer से कैसे बचा जा सकता है, तो दोस्तों जैसे हमारी सरकार कहती है कि बाहर जाएं तो जो है मास्क लगा कर रखें, इसके अलावा अच्छा खाना खाएं, नियमित जो है एक्सरसाइज करें, ये जो हमारी सरकार हमेशा कहती रहती है, क्योंकि हमारी सरकार जो है वो सिर्फ सुझाव देने का प्रयास करती है, ना कि जो है इस प्रदूषण को कम करने का प्रयास करती है। सिर्फ जो है बातों में ही प्रदूषण को कम करने का प्रयास किया जाता है। और दोस्तों जो प्रदूषण है उस पर सिर्फ जो है एक बहस रहती है कि जो है पराली जलाई जा रही है उसकी वजह से प्रदूषण हो रहा है। लेकिन दोस्तों इस बात पर कोई बहस नहीं करता कि ये जो इतना ज़्यादा ट्रैफिक है और जो ये फैक्ट्रियाँ जो धुआं छोड़ रही हैं इनका क्या इलाज है। इन मुद्दों पर दोस्तों देश में बातचीत नहीं होती, बातचीत होती है सिर्फ पराली जलाने के मुद्दे पर, यानी सिर्फ जो प्रदूषण हो रहा है वो सिर्फ पराली जलाने से ही हो रहा है, बाकी और किसी वजह से प्रदूषण नहीं हो रहा। अगर दोस्तों इस Pollution के मुद्दे को गंभीरता से नहीं लिया गया तो ये आने वाले समय में हमारे देश के लिए एक बड़ी समस्या बनने वाली है, क्योंकि इसकी वजह से हर घर में जो है एक Lung Cancer का मरीज हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें।